यह है गाइस 2023 की new launch Bajaj Pulsar N150 OBD2 E20 model. आज मैं इसका फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो, आज हम बात करेंगे इस बाइक के न्यू फीचर्स एंड अपडेट्स के बारे में, साथ में प्राइस बढ़ने के बाद इस बाइक की ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स के साथ देने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले special thanks to Vetran Bajaj. अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. Start करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का साइड लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इस बाइक का साइड लुक है। सबसे पहले अपडेट की बात की जाए तो टैंक कैप के ऊपर अभी आपको ई ट्वेंटी सपोर्ट की बैजिंग मिलती है, यानी ये जो है बाइक ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल और एट्टी परसेंट पेट्रोल से ही चलेगी। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के की के बारे में। तो की का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप की इसकी की है। की के ऊपर यहाँ पर आपको बजाज का लोगो मिलता है। बाकी ये इस बाइक का की पॉइंट। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के फ्रंट लुक के बारे में। स्टार्ट करते हैं फ्रंट लुक से। तो कुछ इस टाइप का इस बाइक का फ्रंट लुक है। अभी आपको न्यू एन वन सिक्सटी की तरह इसकी डिजाइन मिलती है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो फ्रंट में यहाँ पर आपको मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। बीच में हमारे लगेगी नंबर प्लेट। बाकी इंडिकेटर्स की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको हेलोजन इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आते हैं। तो कुछ ऐसा इसका लुक है। आगे में यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग मिलती है। बाकी नीचे में यहाँ पर आपको आई शेप एलईडी डीआरएल्स का सेटअप मिलता है। इंजन को स्टार्ट करने के बाद ये जो है ऑन होते हैं। फ्रंट में आपको B I functional projector headlight का सेटअप मिलता है। नाइट के अंदर इसकी विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। साइड ग्राफिक्स की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको व्हाइट एंड रेड कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि देखने के लिए इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट में यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। तो कुछ ऐसा इसका लुक है। बाकी सस्पेंशन के साइड में इसके प्रोटेक्टर है। सस्पेंशन के साइड में इसके आपको रिफ्लेक्टर मिलते हैं, जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। मडगार्ड की बात की जाए तो फ्रंट में यहाँ पर आपको फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का मडगार्ड मिलता है, जो कि ड्यूअल टोन कलर के साथ आता है। सेफ्टी की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको सिंगल चैनल एबीएस की ब्रांडिंग मिलती है। मडगार्ड की क्वालिटी जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। टायर्स की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 19 बाई 19 17 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलोय व्हील सेटअप के साथ आते हैं। ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का एलॉय व्हील सेटअप है। इसके ऊपर आपको कुछ इस टाइप के इसके ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि रेड एंड व्हाइट कलर के। ब्रेकिंग की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 260 mm का डिस्क सेटअप मिलता है, जो कि सिंगल चैनल एबीएस सेटअप के साथ आता है। बाकी ये इसके एबीएस की रिंग। साइड में यहाँ पर आपको एंड्योरेंस के कैलिपर्स मिलते हैं, जो कि ब्लैक कलर के हैं। तो काफ़ी अच्छे इसके कैलिपर्स है। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक के जो साइड मिरर्स है, जो कि इसका लुक जो दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। यहाँ पर आप इसका लुक देख सकते हैं। इसके अंदर आपको सिंपल सा हैंडल बार मिलता है। बार एंड से यहाँ पर में मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं। बाकी इस बाइक का क्लच जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। ये है इस बाइक की ग्रिप। आगे में इस बाइक का पासिंग स्विच है।
और ये इस बाइक का लो बीम और हाई बीम स्विच, नीचे इस बाइक का टर्न इंडिकेटर स्विच और horn switch. Fully matte black colour के साथ इस बाइक का जो हैंडल बार है जो कि थोड़ा बहुत उठा हुआ है। उस साइड के लुक की बात की जाए तो ये इस बाइक का ब्रेक लीवर, बाकी उसी टाइप के bar ends, accelerator, engine kill switch और नीचे इस बाइक का सेल्फ स्टार्ट स्विच है। Semi digital meter console setup के साथ ये बाइक आती है। कुछ इस टाइप से इस बाइक का मीटर कंसोल जो है वो ऑन होता है। इंफॉर्मेशन की बात की जाए तो बीच में इस बाइक का आरपीएम मीटर है, बीच में बजाज की ब्रांडिंग है। उस साइड के लुक की बात की जाए तो यहाँ पे कुछ इसके इंडिकेशन है, जैसे कि side stand indication, low battery indicator, check engine light, turn indicator की लाइट, साइड में हाई बीम पासिंग की लाइट, साइड में आरपीएम लिमिट की लाइट, एबीएस की लाइट और यहाँ पर आपको न्यूट्रल की लाइट मिलती है। डिस्प्ले के अंदर इसका जो स्पीडोमीटर है, बाकी साइड में इसका गियर शिफ्ट इंडिकेटर है। और भी फीचर्स की बात की जाए तो साइड में आपको ओडोमीटर मिलता है, बाकी टाइम क्लॉक, साइड में इसका डिजिटल फ्यूल गेज है। मोड के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको trip one, trip two, D T E यानी distance to empty feature और ओडोमीटर, कुछ इस टाइप के इसके फीचर। साथ ही में इसके अंदर आपको ए एफ ई यानी average fuel economy, real time mileage indicator, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इस बाइक के अंदर आपको 14 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। टैंक कैप के ऊपर अभी आपको ई ट्वेंटी सुपर की बैजिंग मिलती है। फुल्ली मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का जो है टैंक कैप है। मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का आपको फ्यूल टैंक मिलता है। फीचर्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है। टैंक के ऊपर glossy black finishing and matte black colour के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। टैंक के साइड लुक की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको पल्सर की ब्रांडिंग मिलती है, जो कि क्रोम फिनिशिंग के साथ आती है। एक बार आप इसका साइड लुक चेकआउट कर लो। साइड में आपको रेड एंड व्हाइट कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं और ड्यूअल टोन कलर के साथ इसके ऊपर ग्राफिक्स है। बाकी ये इसके एयरवेंट्स और साइड में आपको उसी टाइप के इसके ग्राफिक्स मिलते हैं। और टैंक के साइड में फुली ग्लोसी ब्लैक फिनिशिंग है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये था इस बाइक का overall fuel tank. Side panel की बात की जाए, साइड पैनल के ऊपर कार्बन फाइबर टच के ग्राफिक्स है। बाकी ये इसके एयरवेंट्स जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं, मैट ब्लैक कलर के साथ इसके साइड पैनल से। सीट की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सिंगल सीट मिलती है, जो कि यार इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी है। इसके अंदर आपको 790 एम एम की सीट हाइट मिलती है। सीट का साइड लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो काउल के ऊपर अभी आपको एन वन फिफ्टी की ब्रांडिंग मिलती है। बाकी ग्रे एंड रेड कलर के साथ इसके ऊपर ग्राफिक्स है। व्हाइट कलर के साथ इसके एन वन फिफ्टी की ब्रांडिंग है।
सीट के नीचे इसका जो सीट लॉक है, यहाँ से आप इसके सीट को ओपन कर सकते हैं। रियर में इस बाइक के सिंपल से ग्रैब हैंडल से, जो कि मैट ब्लैक कलर के साथ आते हैं। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के रियर लुक के बारे में। तो एक बार आप इस बाइक के रियर लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इसका रियर लुक है। स्टार्ट करते हैं रियर से। रियर में आपको स्प्लिट एलईडी टेललाइट का सेटअप मिलता है। साइड में उसी टाइप के इसके इंडिकेटर से, जो कि हेलोजन है। बीच में इस बाइक का नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर है, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आता है। सेफ्टी के लिए बीच में और एक इसका रिफ्लेक्टर है। बाकी बीच में हमारे लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप चेकआउट कर लो। साइड लुक की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का इस बाइक का साइड लुक है। स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। इंजन के फ्रंट में कैटालिटिक कन्वर्टर का पाइप है। सेफ्टी के लिए साइड में इस बाइक का क्रैश गार्ड है, जो कि मेटल बॉडी का है। बाकी नीचे इस बाइक का इंजन गार्ड है, जिसके ऊपर आपको डुअल टोन कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। तो फुली फाइबर बॉडी के साथ इसका इंजन गार्ड है। इसके अंदर आपको 165 mm तक का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो अभी आपको इसके अंदर B S six phase two N O B two E twenty F engine मिलता है। इस बाइक के अंदर आपको one forty nine point sixty eight C C का single cylinder four stroke air cooled two valve O B two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 14.5 पी एस की पावर और 13.5 एन एम तक का टॉर्क। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का जो इंजन है, साइड में यहाँ पर इसका गियर मैनुअल है। यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स का सेटअप मिलता है। बाकी ये इस बाइक के एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट, जो कि रबर पैडिंग के साथ आते हैं। नीचे इस बाइक का सिंगल स्टैंड और डबल स्टैंड है, जो कि side stand engine cut off sensor के साथ आता है। बाकी ये इस बाइक के एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट, जो कि मेटल बॉडी के साथ आते हैं। सस्पेंशन की बात की जाए तो रियर में आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। खराब रास्ते के ऊपर सस्पेंशन आपको काफी अच्छा कंफर्ट देने वाले है। साइड में इस बाइक का जो लेडी फुटरेस्ट है, जो कि मेटल बॉडी का है, और सेफ्टी के लिए साइड में इस बाइक का आपको सारे गार्ड मिलता है, जो कि यार बहुत ही अच्छी बात है। प्लास्टिक बॉडी के साथ इस बाइक का आपको मड फ्लैपर मिलता है। और भाई ये है इस बाइक का ओपन चेन कवर सेट, जो कि फुली फाइबर बॉडी के साथ आता है। फुली मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का बॉक्स कटिंग स्विंग आर्म है। बाकी इसके ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है। और ये है इस बाइक के रियर का चेन स्प्रॉकेट। अभी आपको इस बाइक के अंदर टायर हगर मिलता है, जो कि फुली फाइबर बॉडी का है, तो इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफी ज्यादा प्रीमियम है। अपोजिट साइड के लुक की बात की जाए तो अपोजिट साइड से इस बाइक का जो सेमी लुक है, टैंक के ऊपर आपको उसी टाइप की पल्सर की ब्रांडिंग एंड काउल के ऊपर आपको उसी टाइप की एन वन फिफ्टी की ब्रांडिंग मिलती है। स्टार्ट करते हैं साइड लुक से। इसके अंदर आपको सिंगल हॉर्न का सेटअप मिलता है। अभी आप हॉर्न की आवाज़ सुन लो। टैंक के साइड में उसी टाइप के इसके ग्राफिक्स है, जो कि डुअल टोन कलर के साथ आते हैं। बाकी ये इस बाइक का क्रैश गार्ड, जो कि मेटल बॉडी का है। इसके अंदर आपको किक का ऑप्शन भी मिलता है, जो कि यार बहुत ही अच्छी बात है।
इंजन के ऊपर यहाँ पर में बजाज का लोगो मिलता है। टू वॉल्व के साथ इसका इंजन आता है। बाकी यहाँ से आप इसके ऑयल को फिलअप कर सकते हैं और यहाँ से आप इसके इंजन क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। नीचे इसका इंजन गार्ड है जो कि फाइबर बॉडी का है। साइड पैनल के ऊपर कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग है। फुल्ली फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का आपको साइड पैनल मिलते हैं। ये है इस बाइक का ब्रेक लीवर। साइड में उसी टाइप के एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट और मेटल बॉडी के साथ इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट। यह है इस बाइक का अंडर बेली एग्जॉस्ट जो कि आपको फुल्ली मेटल बॉडी के साथ मिलता है। बाकी जैसे मैंने बताया कि ये इस बाइक का box cutting swing arm. Braking की बात की जाए तो रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से ये इसकी निगेटिव बात है। रियर में 120 बाई 18 17 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय सेटअप के साथ आते हैं। इसके ऊपर कुछ इस टाइप के इसके ग्राफिक्स है, जो कि रेड एंड व्हाइट कलर के साथ आते हैं। रियर टायर की विड्थ की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है। तो गाइज इस बाइक के सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। माइलेज की अगर हम बात करें 48 से लेकर 15 के एम पी तक का माइलेज देगी और 180 के एम पी की ये बाइक आपको टॉप स्पीड देगी। इस बाइक के बेसिक बॉडी डायमेंशंस एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। वन लाख सेवनटीन थाउजेंड इसकी एक शोरूम प्राइस है और one lakh forty three thousand इसकी ऑन रोड प्राइस है। तो अभी जो है आप इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुन लो।